यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और नागरिकों को निकालने के लिए सरकार ने कवायद शुरू कर दी है। यूक्रेन में फंसे भारतीय लोगों को लेकर दो जहाज भारत आ रहे हैं, जिसमें हिमाचल के भी बत्तीस लोग शामिल हैं। himachal pradesh मुख्यमंत्री ने बताया कि विदेश से विशेष विमान से छात्रों को निःशुल्क लाया जा रहा है। वहीं केंद्र सरकार वहां फंसे भारतीयों को लाने के लिए पूरे प्रयास कर रही है। himachal pradesh के एक सौ तीस से अधिक लोगों की वहां होने की सूचना है। वहीं प्रदेश में हो रही बारिश व बर्फबारी को लेकर cm ने कहा कि प्रदेश के ऊपरी हिस्सों में बारिश का क्रम जारी है। सड़कों, बिजली, पानी को बहाल रखने के लिए सभी विभागों को निर्देश दिए गए हैं।
सही मायने में बहुत लंबा हमारा विंटर सीजन रहा है और आज भी हमको ये लग रहा है कि चिंता का विषय है कि आज अब इसके बाद दो दिन के बाद जो है वो मार्च का महीना शुरू होने वाला है और जनरली मार्च में स्नोफॉल की संभावना, इन दिनों में स्नोफॉल की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन उसके बावजूद आज शिमला में भी स्नोफॉल हो रहा है, मनाली में हो रहा है और ऊपरी इलाकों में बहुत जगह हो रहा है। सड़कें अवरुद्ध जहां भी होंगी उनको जल्दी खोलने के लिए कह दिया गया है और जो भी पानी बिजली की सुविधा वहां पर रिस्टोर करने हैं उनको सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है।
k Channel के लिए शिमला से पुष्पेंद्र कुमार की रिपोर्ट।